असलाम अलेकूम अवर्य हपी लाफ्ली मॉर्निंग डियर स्टुदेंट्स आवर यू ओल जनाब कैसे आप सब खारियत से हैं ठीक ठाक है यह ओप यौल अफ़ाइन से येस अलहम्दुलेला वी ओला फाइन वेरी नाइस तो जनाब ये बताएए कल आपने अतना वर्क कंप्ल सब्सक्राइब कर सकते हैं जहां पर हम जाना चाहते हैं और हम जाकर बहुत ज़्यादा वहां पर एंजॉई कर सकते हैं अच्छा अब हमारे पास बुक में क्या कहा किया है good observation leads to good decision जितना अच्छा हम observe करते हैं उसना ही हमारा फैसला जो है वो बहुत अच्छा होता है the decisions made without making careful observations first are usually flawed जो फैसले हम अगर observation के बिना कोई फैसले करते हैं तो उसमें हमें नुकसान भी उठाना पड़ता है तो इसलिए हमेशे आपने क्या करना है कि अच्छे तरीके से इतने इर्द गिर्द के माहौल का अच्छे तरीके से अपने जाइजा लेना परता है कहीं भी आप जाएं आप ये देखिए कि क्या चीजें वहाँ पर मौझूद हैं क्या चीज मुझे नुकसान पहुचा सकती है किस चीज से मुझे बचना है क्या चीज मुझे अट्रैक कर वही है ये सारी आपने ऑब्जरवेशन इसकिल्स अपनी यानि कि उस वक बिलकुल हुश्यार रहना है और फॉरण से हमने डिसिजन लेना होता है कि भी मुझे अप क क्या करना चाहिए कि कोई अंसीन सिच्वेशन आपके सामने आ जाती है आप यह समझें नहीं मैं महां जाओंगा या जाओंगी तो ऐसा कुछ नहीं होगा मगर अच्छानक से कुछ ऐसा हो जाता है तो फिर आप क्या करेंगे ठीक है फॉर्स ऑब्जर्व ऑब्जर्विंग never rush to make a decision अच्छा ज्यादा आप लोगों की राय मतले हैं अगर कोई फैसला आप करना चाहते हैं तो कोशिश करें कि आप खुद अपने ही जहनी अपने जहन से सोचते हुए आप कोई फैसला करें observing is the habit of intelligent and smart human beings आपको पता है कि हुश्यार और smart लोगों की ये quality होती है कि वो हर चीज को observe करते हैं हर चीज का पहले जाइजा लेते हैं observing places are one kind of observation look all around you carefully when you visit a new place find out how it was made who are the people living there and how the place is changing with time अच्छा observing यानि कि जगाओं पर का जाइजा लेना जगाओं पर तफसरा करना ये एक बहुत important बहुत interesting activity है आप अगर किसी नई जगा पर जाते हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना है उस जगा का अच्छे तरीके से जाइजा लेना है कि वो जगा आपके लिए safe है आपके लिए नहीं है वहाँ पर लोग किस तरहां से रह रहे हैं किस तरहां से उन पर क्या जुन किया जा रहा है या बहुत अच्छे तरीके से वो रहे रहे हैं किस तरीके से अपनी life spent कर रही हैं क्या क्या उनकी मसरूफियात हैं क्या क्या वो अपने आपको बिजी रखने के लिए क्या करते हैं वहाँ पर उनका रहन सहन कैसा है क्या उनका कल्चर है यह सब हम observe करते हैं इसमें बहुत ज्यादा हमें मज़ा आता है और किस तरह से पहले के लोग रहते थे हैं अच्छा ऐसी जगह के आपने विजेट करना है जो कि आपने पहले भी किया था और उसके बारे में आपको बहुत सारी बातें याद भी है अगर कोई ऐसी प्लेस है जैसे अगर आप किसी और सिटी में रहते हैं तो यकीन आपकी नानी का घर किसी और सिटी में होगा तो आप हो सकता है कि पिछले साल आप नानी के घर गए हो तो अब आप क्या करेंगे आप इस एयर भी नानी के घर जाएएगा वहाँ पर आप अब्सर्फ कीजिएगा कि क्या क्या चेंजिस आई है पूरे वन एयर में क्या कोई changes आई हैं, किस तरहां से, क्या क्या उन्होंने किया है, आपकी नानी ने क्या किया है, आपके अमाम उने क्या किया है, ये सब आपने observe करना है, ठीक है, इसके इलावत ज़ोई नहीं कि बहुत से बच्चों का वहाँ पर नानी घर हो सकता है, कि अपने ही शहर में होग ताकि आप observe कर सकें, उसी जगा को कि पिछले साल में आया था तब ये चीज थी, और अब मैं आया हूँ तो अब ये चीज हो गई है, तो ये सारी points आपने note down करने हैं, और इन्हें आपने discuss करना है किस के साथ, अपनी teacher के साथ, जब आपको call करेंगी हैं, ठीक है, अपना बह कर दो मैं, पुरर ये, जब ये कांदा son और सकें, ये जब ये साथ, जब ये साथ, अब ये जब ये चीज़रेंहा करीं हैं, पिर्टकेंचरेंगोगोगगगोगोगोगोगो आर सांपने देला करींते हैं घजरा प Sell Пр